क्या आप कभी इस बात से हैरान हुए हैं कि कुछ लोग इतने अमीर कैसे बन जाते हैं, जबकि अन्य लोग संघर्ष करते रहते हैं। क्या आप भी जीवन में सफलता और आर्थिक सुरक्षा चाहते हैं। अगर हा, तो अमीर कैसे सोचते हैं। How Rich People Think आपके लिए एक बेहतरीन किताब है। यह किताब आपको उन तरीकों से परिचित कराएगी, जिनसे धनी लोग सोचते हैं और कारे करते हैं। इस वीडियो में हम इस पुस्तक की प्रमुक विशिष्टाओ और यह आपके वित्तिय लक्षों को प्राप्त करने में आपकी सहायता कैसे कर सकती हैं। इस पर चर्चा करेंगे। आप सिखेंगे। अमीरों की सफलता के पीछे छिपी सोच। गरीबों और अमीरों की सोच में अंतर धन प्राप्ति के लिए सकारात्मक द्रिष्टिकोन का मेहित्व आर्थिक लक्षे निर्धारित करने और उन्हें प्राप्त करने की रनीतिया और बहुत कुछ तो देर किस बात की बेल आइकॉन दबाएं और हमारे साथ इस यात्रा में शामिल हों जहां हम सीखेंगे की अमीर लोग कैसे सोचते हैं पाठेक पैसा विचारों से बनता है मध्यमवर्ग के लोग अक्सर यह मानते हैं कि पैसा समय लगा कर कमाया जाता है जितना अधिक समय आप काम करेंगे उतना ही अधिक पैसा आप कमाएंगे लेकिन अमीर लोग इस सोच से अलग होते हैं उनका मानना है कि पैसा एक अच्छे विचार से बनता है, समय से नहीं उदाहरन के लिए उबर आज दुनिया की सबसे बड़ी कमपणियों में से एक है यह सत्तर देशों में अपनी सेवाईं प्रदान करती है और इसका मूल्यांकन अर्बों डॉलर में होता है यह अग्भुत परिनाम उबर के संस्थापक ट्राविस कैलनिक के एक रचनात्मक विचार के कारण है उबर के आने से पहले भी टैक्सी सेवाईं मौझूद थी लोग उनका उप्योग करते थे कई विवसाईयों ने टैक्सी सेवाईं शुरू की लेकिन उन्होंने कभी इस समस्या पर ध्यान नहीं दिया कि टैक्सी ढूंड़ना कितना मुश्किल होता है लोगों को टैक्सी के लिए इंतजार करने में बहुत समय वितीत करना पड़ता है ट्राविस ने इस समस्या का समाधान ढूनहा उन्होंने एक ऐसा एप बनाने का सोचा जिससे यात्रियों का समय बरबाद नहो और वे आसानी से अपनी टैक्सी बुक कर सकें उसी विचार के कारण ट्राविस आज एक अरब डॉलर की कमपनी के मालिक है मध्यमवर्ग के लोग अपना समय बेचकर पैसा कमाते हैं वे पूनकालिक नौकरी करते हैं लेकिन वे अमीर नहीं बन पाते हैं क्योंकि उनकी सोच गलत होती है वे सोचते हैं कि समय बेचकर ही पैसा कमाया जा सकता है लेकिन अमीर लोग एक विचार पर काम करते हैं, उसे क्रियानवित करते हैं और अपनी सोच के कारण जल्दी ही अमीर बन जाते हैं निशकर्ष, मध्यमवर्ग, समय पैसा, अमीर, विचार पैसा पाठ दो, खर्च बनामनिवेश यह सच है कि मध्यमवर्ग अपनी क्षमता से ज्यादा खर्च करता है वे अक्सर अपनी आय से अधिक खर्च करते हैं, जिससे उन्हें आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि यह कहना गलत होगा कि वे बहुत ज्यादा खर्च करते हैं असल समस्या यह है कि उनकी आय कम होती है। यदि वे कोई मेहंगी वस्तु खरीदते हैं, तो उनका पूरा बजट बिगर जाता है। दूसरी ओर, अमीर लोग बचत या खर्च करने की जगह पैसा कमाने पर ध्यान देते हैं। वे निवेश पर जोर देते हैं। अमीर लोग भी खर्च करते हैं और मध्यम वर्ग के लोगों से भी ज़्यादा खर्च करते हैं, लेकिन वे उन लोगों से कहीं ज़्यादा कमाते भी हैं। मध्यम वर्ग के लोग केवल अपने खर्चों और बचत को लेकर चिंतित रहते हैं। उन्हें अमीरों की तरह पैसा निवेश करने पर ध्यान देना चाहिए। उन्हें अपनी आए बहाने पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि अमीर लोगों को पता है कि पैसों से पैसा कैसे बनाया जाता है. इसलिए उनके लिए पैसा 24 घंटे काम कर रहा होता है. दूसरी और, मध्यम वर्ग के लोग केवल पैसे के बारे में सोच सोच कर ही परेशान रहते हैं. मध्यम वर्ग को क्या करना चाहिए? अपनी आए बहाने के तरीके खोजें. अपनी बचत योजना बनाएं. अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रन रखें. पैसे का बुध्धिमानी से निवेश करें. अमीर लोगों से सीखें. पैसा कमाने के नए तरीके खोजें. अपनी आए का निवेश करें. पैसे को अपने लिए काम करें. निशकर्ष मध्यम वर्ग अपनी आर्थिक स्थिती को बेहतर बनाने के लिए अमीर लोगों से सीख सकता है उन्हें अपनी आए बहाने, बचत करने और पैसे का बुध्धिमानी से निवेश करने पर ध्यान देना चाहिए Part 3 Safe Verses Calculated Risk मध्यम वर्ग के लोग पैसों को लेकर ज्यादा सतर खोते हैं उन्हें डर होता है कि अगर उन्होंने पैसे खो दिये तो वो उन्हें वापस नहीं कमा पाएंगे इसलिए वे ज्यादातर जरूरत की चीजों पर ही खर्च करते हैं और जोखिम लेने से बचते हैं दूसरी तरफ, अमीर लोग पैसों को लेकर ज्यादा आत्म विश्वास रखते हैं. उन्हें पता होता है कि अगर उन्होंने कुछ पैसे खो भी दिये तो वे उन्हें वापस कमा सकते हैं. इसलिए वे ज्यादा जोखिम लेने के लिए तयार रहते हैं. यह बात सच है कि हर बिजनिसमेन या इन्वेस्टर को पता होता है कि कभी न कभी नुकसान जरूर होता है. लेकिन वे इससे घबराते नहीं हैं क्योंकि उनके पास वो हुनर होता है जिससे वे वापस से उन पैसों को कमा सकते हैं. हर बिजनिसमेन को पता है कि अगर उसे अमीर बनना है तो उसे जोखिम लेना ही पड़ेगा ज्यादातर मध्यम वर्ग के लोग जब 70 से 80 साल के हो जाते हैं और पीछे मुर कर देखते हैं तो उन्हें एहसास होता है कि उन्होंने जीवन में थोड़ा सा भी जोखिम नहीं लिया उन्हें कम से कम कोशिश तो करनी चाहिए थी इसलिए अगर आपको भी अमीर बनना है तो जोखिम लेना सीखें यहां कुछ मुखे बाते हैं मध्यमवर्ग के लोग पैसों को लेकर डरते हैं जबकि अमीर लोग आत्म विश्वास रखते हैं अमीर लोग ज्यादा जोखिम लेने के लिए तयार रहते हैं हर बिजनिसमेन को पता होता है कि जोखिम लेना ज़रूरी है अगर आप अमीर बनना चाहते हैं, तो आपको भी जोखिम लेना सीखना होगा यह भी ध्यान रखें सभी अमीर लोग जोखिम लेते हैं, यह सच नहीं है कुछ अमीर लोग बहुत ही सावधानी से पैसा लगाते हैं जोखिम लेने का मतलब यह नहीं है कि आपको बिना सोचे समझे कोई भी फैसला ले लेना चाहिए. जोखिम लेने से पहले आपको अपनी पूरी तैयारी करनी चाहिए और सभी पहलूँ पर विचार करना चाहिए. अंत में जोखिम लेना अमीर बनने का एक महित्वपून तरीका हो सकता है, लेकिन यह एक मात्र तरीका नहीं है. आपको अपनी क्षमताओं और परिस्थितियों के अनुसार फैसला लेना चाहिए. पाट चार यह बातें अकसर मध्यम वर्ग के लोग करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर आपको अमीर बनना है तो आपको दूसरों के पैसे हरपने होंगे या दूसरों को नुकसान पहुचाए बिना आप अमीर नहीं बन सकते. इसलिए मध्यम वर्ग के लोग अमीर लोगों को निर्दे ही समझते हैं और यह सारी बातें बच्पन से ही हमारे दिमाग में डाली जाती हैं लेकिन दूसरी तरफ अमीर सोच रखने वाला व्यक्ति अमीर लोगों को समान की नजर से देखता है और इसी वजह से वह उन लोगों की तरफ आकरशित भी होता है और उनहीं के बताए हुए रास्तों पर चल कर बहुत जल्दी अमीर बनता भी है तो अगर आपको भी अमीर बनना है तो अमीर लोगों का समान करें उनकी आद्टों से सीखें अमीर बनने के रास्ते पर चलना शुरू करें अमीर लोगों के बारे में कुछ सच सभी अमीर लोग दूसरों का खून चूसकर अमीर नहीं होते हैं कई अमीर लोग कड़ी मेहंत और लगन से अमीर बनते हैं अमीर लोग भी इनसान ही होते हैं और उनमें भी अच्छाई और बुराई दोनों होती है अमीर बनने के लिए आपको दूसरों को नुकसान पहुचाने की जरूरत नहीं है अमीर बनने के लिए आप क्या कर सकते हैं अपनी सोच बदलें पैसे के बारे में सही जांकारी प्राप्त करें अपनी कमाई बहाने के तरीके खोजें अपने पैसे को बचाना और निवेश करना सीखें धैरे रखें और लगातार मेहंत करते रहें अमीर बनना आसान नहीं है लेकिन यह असंभव भी नहीं है यदि आप सही सोच और रनीती के साथ काम करेंगे तो आप भी अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं पार्ठ पांच लॉट्री वर्सिस अक्शन्स मध्यमवर्ग लॉट्री में किस्मत आजमाना पसंद करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि यही अमीर बनने का एक मात्र रास्ता है काबिल होते हुए भी खुद पर भरोसा नहीं करते पैसों की चिंता में रहते हैं बच्पन से ही सिखाया जाता है कि ज्यादा पैसा कमाने वाले लोग चोर और ठग होते हैं अमीरों को देखकर प्रेरित नहीं होते रातों रात अमीर बनने का सपना देखते हैं भगवान, सरकार या बॉस से मदद की उम्मीद करते हैं अमीरों को देखकर प्रेरित होते हैं खुद पर भरोसा करते हैं ज्यादा पैसा कमाने पर ध्यान केंद्रित करते हैं सपने देखने के साथ साथ काम भी करते हैं अपनी जिम्मेदारी खुद लेते हैं लक्षे निर्धारित करते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए प्रयास करते हैं। मध्यम वर्ग और अमीरों के बीच मुखे अंतर्या है कि मध्यम वर्ग दूसरों पर निर्भर रहता है जबकि अमीर खुद पर भरोसा करते हैं। अमीर लोग अपनी किस्मत खुद बनाते हैं, जबकि मध्यम वर्ग किस्मत के इंतजार में रहते हैं। सरल शब्दों में मध्यम वर्ग, पैसों की चिंता, लोटरी में किस्मत, दूसरों पर निर्भरता। मध्यम वर्ग का मानना है कि सिर्फ अपचारिक डिगरी से ही अमीर बना जा सकता है। अमीर लोग सोचते हैं कि अगर आप अमीर बनना चाहते हैं या अपना व्यवसाय सफल बनाना चाहते हैं, तो आपको बहुत ज्यादा पहालिखा होना जरूरी नहीं है। उस छेतर में विशेश ग्यान होना अधिक मेहित्वपून है। कई विश्विस्तरी अमीर लोग कम पढ़े लिखे हैं, लेकिन उन्हें अपने छेतर में पर्याप्त ग्यान होने के कारण वे आज इतने अमीर हैं। डिगरी आपको एक अच्छी नोकरी दिला सकती है, जिसमें समय पैसा होता है। इसका मतलब है कि आप जितना समय देंगे, आपको उतना ही पैसा मिलेगा। किसी भी छेतर में विशेश ग्यान आपको अमीर बना सकता है। अमीर लोग अपनी स्ट्रीट स्मार्ट तरीकों का उप्योग करके पैसा कमाते हैं और उन्हें पता है कि लोगों की समस्याओं को हल करके ही अमीर बना जा सकता है। इसलिए वे ऐसी समस्याओं को ढून रते हैं जिन्हें आज तक किसी ने हल नहीं किया है और बहुत जल्दी अमीर बन जाते हैं। इसलिए अमीर लोग खुद को केवल डिग्री तक ही सीमित नहीं रखते हैं। वे स्वयन अध्यन पर ध्यान देते हैं, किताबें पढ़ते हैं, दूसरे अमीर लोगों से सीखते हैं और उनके बताए हुए रास्तों पर चल कर खुद भी अमीर हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे छे मेहित्वपून सबक How Rich People Think इस पुस्तक से। दोस्तों, अमीर कैसे सोचते हैं। अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं, तो अपनी सोच में बढ़लाव लाना होगा। इस किताब में बताए गए सिध्धान्तों को अपना कर आप अपनी आर्थिक स्थिती को सुधारने की दिशा में एक मजबूत कदम उठा सकते हैं याद रखें, अमीर बनना एक सफर है, मन्जिल नहीं इस सफर में आपको कठिनायां जरूर आएंगी, लेकिन अगर आप द्रिर निश्चे हैं और मेहंत करते रहते हैं, तो आप सफल जरूर होंगे शुरुआत आज ही कीजिए